नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं Chef Poonam आपके अपने चैनल पे एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। आज हम बनाएंगे बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल के काले चने, लेकिन आप इसे भोग में नहीं बना सकते हैं क्योंकि हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। और ये जो है थोड़ा सा डिफरेंट होता है तो फटाफट बन जाता है, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। I am sure आपको बहुत ज़्यादा ही पसंद आएगा, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे पूड़ी पराठा किसी के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए इसे फटाफट बनाना सीख लेते हैं। सबसे पहले हमने दो कप चने लिए हैं जिसे ओवरनाइट हमने भिगो के रख दिया था। बहुत अच्छी तरीके से ये फूल चुके हैं। इसे हमने पानी से अलग कर लिया है। अब इसे हम कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और ये जो चने होते हैं ये एकदम सॉफ्ट बनाने के लिए इसमें हम चुटकी भर खाने वाला सोडा ऐड करेंगे और हाफ़ टी स्पून इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे। इसमें उतना ही पानी ऐड करना है जितने में ये जो चने हैं प्रॉपर भीग जाएं। और उसके बाद हमें दो से तीन विसल लगाने हैं जिससे कि ये जो चने हैं एकदम परफेक्ट सॉफ्ट हो जाएं। इसे कवर करके हम दो से तीन सीटी लगा लेंगे। सबसे पहले चने कुक हो चुके हैं और ये देखिए एकदम सॉफ्ट बने हैं। अब हमें लेनी है एक कढ़ाई और इसमें टू टेबल स्पून हमने मस्टर्ड ऑयल ले लिया है। दो प्याज है जिसे अच्छी तरीके से चॉप कर लिया है और इसके साथ साथ एक हरी मिर्च ली है जिसे चॉप कर लिया है। आप चाहे तो हरी मिर्च ज़्यादा भी ले सकते हैं। वन टीस्पून इसमें ज़ीरा ऐड करेंगे। इसके साथ साथ हमें इसमें ऐड करना है ग्रीन चिली, इससे जो है टेस्ट थोड़ा सा स्पाइसी हो जाएगा। अब इसमें हींग ऐड करेंगे क्योंकि हम चने बना रहे हैं तो उसमें हींग डालना तो मस्ट है। तो हींग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमने हाफ़ टी स्पून ऐड किया है और इसमें अब हम प्याज ऐड कर देंगे। इसे हमें गोल्डन कलर का भुनना है, गोल्डन ब्राउन। अगर आप इसे अच्छी तरीके से नहीं भुनेंगे तो चने का जो फ्लेवर है वो अच्छा नहीं आएगा। और प्याज हमारा भुन चुका है। अब इसमें वन टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करेंगे। इससे इसका जो टेस्ट होता है काफ़ी बढ़ जाता है। तो इसे हमें दो से तीन मिनट तक ही भुनना है जिससे इसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए और इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आए। अब इसमें हम उबले हुए चने ऐड करेंगे जो हमने उबाल के रखे हुए थे, तो ये हमने ऐड कर दिया है। इसे भी मिक्स कर लेंगे। इसे पहले हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए कुक करेंगे। दो मिनट बाद इसका कलर देखिए थोड़ा सा चेंज हो गया। अब इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे जिसमें हम सबसे पहले धनिया पाउडर ऐड करेंगे। दरदरा धनिया पाउडर ऐड कर रहे हैं, इससे इसका टेस्ट अच्छा लगेगा आपको। वन टीस्पून हमने धनिया पाउडर ऐड किया है और वन टीस्पून इसमें हम chana masala या छोले मसाले जो भी स्पाइसेस हैं आप ऐड कर सकते हैं।
हाफ़ टी स्पून इसमें हम गरम मसाला ऐड करेंगे। सारी चीज़ों को हमें मिक्स करना है जिससे कि इसका फ्लेवर अच्छा आए और अब हमें फ्लेम को कम कर देना है। एकदम स्लो फ्लेम पे हम इसे कुक करेंगे क्योंकि लोहे की कढ़ाई में जब हम बना रहे होते हैं तो हमें एकदम स्लो फ्लेम पे जब कुक करते हैं तो इसका जो कलर होता है काफ़ी अच्छा आ जाता है और आयरन जो है हमारी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो अब हमें स्लो फ्लेम पे इसे कुक करना है। दस मिनट बाद देखिए चने का जो कलर है वो काफ़ी चेंज हो चुका है। थोड़ी सी ग्रेवी बची हुई है, आप चाहे तो इसे एकदम ड्राई बना सकते हैं, आप चाहे तो थोड़ी सी ग्रेवी रख सकते हैं। और ये काफ़ी अच्छे कुक हुए हैं और हमारे जो चने एकदम सॉफ्ट कुक हुए हैं। अब इसमें आप खटाई ऐड कर सकते हैं, अगर आपके पास खटाई नहीं है तो लेमन जूस भी डाल सकते हैं। तो हाफ़ लेमन का जूस इसमें हम ऐड कर देंगे, इससे थोड़ा सा खट्टापन आता है, काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। और ऊपर से हमें स्प्रिंकल करना है हरी धनिया। हरी धनिया तो मेरा फेवरेट है तो इसे तो मैं ज़रूर ही ऐड करूँगी। और ये हमारे काले चने बन के रेडी हो चुके हैं। आप इसे पूड़ी के साथ खा सकते हैं, पराठा के साथ खा सकते हैं, किसी के साथ भी खाएंगे तो एकदम मज़ेदार लगेंगे। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब मैं मिलूंगी अपनी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक देखते रहिए Chef Poonam Ghar ki rasoi.